आज जब मुरली पढ़ रही थी, सुन रही थी, तो मेरे दिल में एक बात याद आ रही थी। तो मेरी एक फ्रेंड है स्कूल की, तो सब जब स्कूल से कॉलेज गए और अपने अपने रास्ते गए, तो वो मेडिसिन पढ़ने गई, एमबीबीएस करने। और फिर बाकी सबके जो कोर्स थे, है ना, किसी ने ग्रेजुएशन किया, किसी ने पोस्ट ग्रेजुएशन किया, तो बाकी सबके कोर्स तीन साल में, पाँच साल में पूरे हो गए। अब उसकी पढ़ाई पूरी ही ना हो, है ना, वो तो एमबीबीएस करे, फिर उसके बाद इंटर्नशिप करे, फिर स्पेशलाइजेशन करे, फिर पता नहीं क्या क्या करती चली गई। तो नौ वर्ष हो गए, है ना, सबको प्लस टू ख़त्म किए हुए। तो तब भी वो स्पेशलाइजेशन पढ़ रही थी उस समय भी, तो कुछ एक दो साल उसकी तैयारी में भी चले गए थे। तो तब तक मेरी तो जॉब भी लग गई थी और शादी भी हो गई थी और ज्ञान में भी मैं आ गई थी। तो उस समय पर मैंने उसको पूछा, इतनी लंबी पढ़ाई कैसे करते हो, <laughs> कैसे मोटिवेटेड रहते हो? नौ दस साल पढ़ना कोई मासी का घर तो नहीं है। मैंने कहा उसको कि मैं तो पढ़ते पढ़ते ना तीन चार साल में ही ऐसे तंग आ गई थी कि मुझे लगता था कि अब बस ख़त्म हो ये पढ़ाई। तो मुझे कहती फ्रस्ट्रेशन तो हमें भी होती है, ऐसी बात नहीं है। अब इतने वर्ष तक पढ़ते रहते हैं तो कभी-कभी लगता है कि कभी ये पढ़ाई ख़त्म होगी। तो फिर मैंने कहा फिर मोटिवेट कैसे करते हो खुद को? तो मुझे कहती है बस सोचते हैं ना कि चलो कल बन जाएंगे। तो जैसे ही सोचते हैं तो फिर वो जो अंदर जितनी थकान होती है या झल्लाहट होती है वो ख़त्म हो जाती है और फिर सोचते हैं कि चलो कल डिग्री मिल जाएगी, कल जाके डॉक्टर बन जाएंगे और वो सफलता हो जाएगी। तो बस कल कल करते हैं, ऐसे चलते हैं। तो आज बाबा भी हमें मुरली में कहते हैं कि तुम्हारी ये पढ़ाई है, है ना। देखो जब हम बाबा के पास आते हैं तो भक्ति मार्ग में तो हमारा संबंध होता है भक्त और भगवान का। तो हम भक्त की तरह भगवान से फरियाद करते हैं और इंतज़ार करते रहते हैं कि कभी वो खुश हो, हमारी झोली में कुछ डाले, है ना। तो इस प्रकार से भक्ति मार्ग में तो चलता रहता है।
लेकिन जब बाबा आते हैं तो बाबा हमें सब चीज़ का ज्ञान देते हैं। बाबा हमें अपने नाम रूप का ज्ञान देते हैं, धाम का ज्ञान देते हैं, कर्तव्य का ज्ञान देते हैं। लेकिन एक बहुत बड़ा ज्ञान जो बाबा हमें देते हैं वो है बाबा के साथ संबंध का ज्ञान। और बाबा हमें कहते हैं मैं तुम्हारा बाप हूँ, शिक्षक हूँ, सतगुरु हूँ। हम भी रोज़ मुरली में सुन लेते हैं कि चलो बाबा बाप है, टीचर है, सतगुरु है। लेकिन कभी-कभी मुझे लगता है कि हम मुरली में बहुत सारी बातें सुनते हुए भी उसकी धारणा नहीं करते। अभी भी जो संबंध है वो उस प्रकार से नहीं चलता। आप देखो, जब बाबा कहते हैं मैं बाप हूँ, तो बाप माना बाप ने कहा, बच्चे ने किया, है ना। तो इतना आज्ञाकारी हमें होकर बाबा के साथ चलना होता है। कल बाबा ने कहा ना, बाप को अपनी मत नहीं देना। <laughs> तो हम छोटे बच्चे होते हैं तो जो बाप कहता है, बाप दिन को रात भी कहेगा तो हाँ कहते हैं ना, है ना। बाप कहेगा कि यहाँ तुम सेफ हो, ये इस तरह से ठीक है, तो उसको मानते हैं, हम अपनी अकल नहीं लगाते। लेकिन बाबा कहते हैं कि मैं तुम्हारा बाप हूँ, तो कई बार हमें समझ नहीं आता कि बाप के साथ कैसे चलना है। और कई बार हम अभी भी वही भक्त और भगवान का संबंध ही निभाते रहते हैं और बाप के साथ उस प्रकार से सरेंडर बुद्धि होकर चलें, ऐसा नहीं आता हमें, है ना। देखो, मुझे याद है एक भाई आता था तो मुझे कहता है कि आ, ए, मुझे याद है हम लोग उस दिन कोर्स कर रहे थे, कई सालों पहले की बात है, तो बरसात हो रही थी, तो सुबह साढ़े आठ बजे थे, मेरे भी ऑफिस जाने का समय हो रहा था, उसका भी हो रहा था, तो वो भी यहीं से ऑफिस जाता था कोर्स करके और मैं भी ऑफिस जाती थी उस समय। तो साढ़े आठ बज रहे थे, बारिश हो रही थी, तो मैंने अपने मन में सोच लिया कि आज तो बरसात हो रही है, आज छुट्टी कर लेते हैं, है ना। तो उसको भी मैं कोर्स कराती चली गई। तो जब आठ चालीस हो गए तो मुझे कहता है कि दीदी आज कोर्स ख़त्म नहीं कर रहे हो, ऑफिस जाना है। तो मैंने कहा अभी तो बारिश हो रही है, अभी कैसे जाओगे, जैसे बंद होगी तो जाओगे ना। तो कहते क्यों? तो मैंने कहा कि क्यों मतलब बारिश में कैसे जाओगे, बारिश बंद होने दो ना, अभी बंद हो जाएगी तो चले जाना। तो मुझे कहता है कि अच्छा मैं आपकी बात नहीं समझ पा रहा हूँ, लेकिन मैं अपना कुछ आपको शेयर करना चाहता हूँ। तो मैंने कहा हाँ बताओ। तो मुझे कहता है मेरी माँ एक मज़दूर थी तो आ, मैं आज एक बड़ी कंपनी में काम करता हूँ, पढ़ लिख गया हूँ, ये बड़ी बात है। लेकिन मेरी माँ एक मज़दूर थी और सारे जीवन मैंने उसको मज़दूरी करते देखा। और गर्मी सर्दी बरसात का क्या महत्व होता है उसके जीवन में हमने नहीं देखा। वो हर सुबह उसी समय निकलती थी, उसी समय काम पे जाती थी, काम करके आती थी। तो जैसे मैंने उसको देखा तो मुझे भी नहीं पता कि गर्मी सर्दी बरसात के हिसाब से टाइम टेबल चेंज होता है, है ना। तो मुझे वो बात बहुत अच्छी लगी और मैं अपने मन में विचार कर रही थी कि देखो, माता पिता जब बच्चा छोटा होता है तो माता पिता जैसे होते हैं बच्चा वैसे रंग में ढल जाता है। कभी पूछता नहीं है कि ये ऐसा क्यों। पिता छः घंटे सोएगा तो बच्चा भी छः घंटे सोएगा, पिता चार घंटे सोएगा तो बच्चा भी <laughs> चार घंटे सोएगा, क्योंकि उसको उतना ही आता है, उसका रेफरेंस पॉइंट ही वही है। तो बाबा हमें कहते हैं मैं तुम्हारा बाप हूँ, तो जैसा बाप वैसा बच्चा। तो हम बाप के संबंध में बच्चा बनकर चलते हैं, ये हमें अपने आप से पूछना होगा कि बाबा तो कह देता है तुम आत्मा हो और तुम मेरे बच्चे हो, तो क्या मैं भी अपने आप को बाबा का बच्चा समझकर जैसा मेरा बाबा वैसा मैं, जैसे मेरे बाप के संस्कार वैसे मेरे संस्कार। और फिर बाबा कहते हैं यहाँ तो दो पिता हैं, शिव बाबा पारलौकिक बाप भी हैं और ब्रह्मा बाबा अलौकिक बाप भी हैं। तो चलो पारलौकिक को नहीं भी समझ पाते हो, अलौकिक को देख के चलो, उसका, उसकी दिनचर्या, उसकी जीवन, उसके समर्पण को देखो और समझो कि तुम्हें वैसे चलना है। तो बाबा हमें कहते हैं कि मेरे साथ तुम्हारा क्या संबंध है वो समझ कर चलो। ऐसे ही शिक्षक की बात है, तो बाबा कहते हैं तुम अभी, मैं परम शिक्षक जब तक बैठा हूँ तुम स्टूडेंट हो, है ना, तुम स्टूडेंट हो। और स्टूडेंट का क्या काम क्या होता है? पढ़ना। तो ये पूरी जीवन, भले ही हम दुनिया के हिसाब से गृहस्थी हैं, नौकरी वाले हैं, चाहे हम कंपनी चलाते हैं, चाहे हम कहीं और नौकरी करते हैं, चाहे हम किसी और रोल में रहते हैं, लेकिन बाबा कहते हैं मैं परम शिक्षक तुम्हारे सामने बैठा हूँ तो तुम स्टूडेंट हो, है ना। और ये एक जन्म तुम्हारी गॉडली स्टूडेंट लाइफ है। तो ये जो एक जन्म हमारी गॉडली स्टूडेंट लाइफ है, इस गॉडली स्टूडेंट लाइफ में हमें चार सब्जेक्ट की पढ़ाई दी गई है।
ज्ञान, याद, धारणा और सेवा, ये चार सब्जेक्ट हमें सारी इस संगम युगी जीवन इसी पे ही मेहनत करनी है। ये चार सब्जेक्ट की पढ़ाई ही हमारी गॉडली स्टूडेंट लाइफ है। और बाबा हमें कहते हैं ये पढ़ाई जो है ये भविष्य के लिए है। इस जन्म में पढ़ेंगे, पूरा एक जन्म पढ़ने का है और प्लेसमेंट होगी सतयुग में। <laughs> दुनिया में तो इसी जन्म में पढ़ते हैं और इसी जन्म में प्लेसमेंट हो जाती है, लेकिन ये जो पढ़ाई है ये एक पूरे जन्म सिर्फ पढ़ना है। हम जब से बाबा के बनते हैं तब से लेके शरीर छोड़ने तक हमें स्टूडेंट ही बन के रहना है। हमारी ये चार सब्जेक्ट ज्ञान, याद, धारणा, सेवा, इस पर हमारा अटेंशन होना चाहिए। और बाबा हमें कहते हैं कि जैसे मैं अपनी उस फ्रेंड की बात आपको बता रही थी कि जब तुम्हें थकान होने लगे, मोटिवेशन की कमी होने लगे, तो क्या करो, अपना भविष्य प्राप्ति का चित्र देखो, है ना। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि पढ़ते पढ़ते ऐसा लगता है पता नहीं कब तक पढ़ना है। <laughs> तो बाबा कहते हैं अपनी भविष्य राजाई का चित्र सामने रखो कि अभी अभी ये बन जाएंगे। और वो जो भविष्य राजाई का चित्र है, देखो पढ़ाई एक तपस्या होती है, स्टूडेंट लाइफ एक तपस्वी जीवन होता है। स्टूडेंट लाइफ में डिस्ट्रैक्शन, स्टूडेंट लाइफ में टाइम वेस्ट करना, ये काम नहीं होता। सभी स्टूडेंट रहे हैं, है ना। किसी ने मानो छठी तक भी पढ़ाई की है, दसवीं तक भी की है, तो भी स्टूडेंट तो रहे हैं ना। तो वो जो हम स्टूडेंट लाइफ है हमारी, वो स्टूडेंट लाइफ में क्या होता है, सिर्फ पढ़ना होता है। अपनी जो सब्जेक्ट है, अब स्कूल में आपको आठ सब्जेक्ट मिली है, दस मिली है, आपका दायरा उतना ही है, आप सारे दिन उसी के अंदर ही जैसे व्यस्त रहते हैं। तो स्टूडेंट की जीवन एक तपस्वी जीवन होती है। अब देखो दुनिया में क्या होता है कि जब एक स्टूडेंट होता है तो उसको कहते हैं देख तू अभी स्टूडेंट है ना, पढ़ लेगा और नौकरी लग जाएगी तो तुझे बड़े लड्डू खाने को मिलेंगे, है ना, और तो बड़े मान शान से जिएगा, कोई मेहनत नहीं होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन उसको वो लड्डू खाने को मिलते नहीं है कभी। <laughs> फिर के नौकरी में चला जाए तो भी उसको कहेंगे शादी हो जाएगी तो शायद वो लड्डू खाओगे। लेकिन बाबा कहते हैं वो सब तो देखो तुम्हें छलते रहते हैं। तुम इस जन्म में सोचते हो कि पढ़ाई पूरी हो जाएगी, हमें प्राप्ति होगी, लेकिन पढ़ाई पूरी हो जाती, प्राप्ति कभी नहीं होती लौकिक पढ़ाई में। लेकिन बाबा कहते हैं ये एक जन्म अगर तुम पढ़े, अगर तुम ये चार सब्जेक्ट्स पर ध्यान दिए और इस एक जन्म तुमने अपना समय संकल्प वेस्ट नहीं किया, तो तुम्हें 21 जन्मों तक किसी बात की परवाह नहीं होगी।
21 जन्मों तक तुम्हें सर्व प्राप्तियां होंगी, लेकिन ये एक जन्म हमें चारों सब्जेक्ट में सुस्त नहीं होना है। और सबसे बड़ी बात है अपने आप को मोटिवेटेड रखना है, है ना। कोई दूसरा हमें मोटिवेट नहीं करेगा। पढ़ाई में बीच में थक के छोड़ देना बहुत आसान होता है। मैंने अपने जीवन में ये चीज़ अनुभव की है कि जो स्टूडेंट लाइफ होती है उसमें सबसे बड़ी चीज़ होती है कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी। मैं आपको बताऊं, जब मैं पोस्ट ग्रेजुएशन में थी तो हमारे क्लास में ऐसे बहुत बच्चे थे जो बहुत इंटेलिजेंट दिखते थे, लेकिन कुछ ऐसे बच्चे थे जो देखने में नहीं पता चलता था कि ये इंटेलिजेंट है या नहीं है, या उनके कोई मार्क्स या ग्रेड भी बहुत अच्छे नहीं आते थे, लेकिन वो बच्चे आज सबसे अच्छी नौकरियां कर रहे हैं। <laughs> क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जो इंटेलिजेंट थे उन्होंने तो 2-4 साल में पढ़ना छोड़ दिया, लेकिन ये 10 साल तक पीएचडी करते रहे और पढ़ते रहे। तो जो जितना लंबी रेस का घोड़ा होता है ना पढ़ाई में, वही जीतता है। तो बाबा भी हमें कहते हैं कि इस पढ़ाई में सबसे बड़ी बात क्या है कि तुम अपने आप को उमंग उत्साह में रखो और उसके लिए बार-बार अपनी राजाई का चित्र बुद्धि में लाओ। तुम्हें कोई और उमंग उत्साह नहीं दिलाएगा। कोई है जो आपको रोज़ उठाएगा, अमृत वेला कराएगा, अगर आप मिस करेंगे तो आपको रोज़ अटेंशन दिलाएगा। हाँ, बाबा दिलाता है मुरली में, लेकिन फिर भी ये जो 4 सब्जेक्ट की पढ़ाई है इसमें हम निरंतर आगे बढ़ते रहें, इसके लिए हमें अपने आप को बहुत उमंग उत्साह में रखना है। और बाबा ने तो हमें बताया है कि ब्राह्मण जीवन का श्वास ही उमंग उत्साह है। ब्राह्मण से देवता बनने तक चैन नहीं लेना है। जब तक देवता ना बन जाए ना, तब तक चैन नहीं आना चाहिए। <laughs> तब तक अपने आप को निरंतर उमंग उत्साह में रखना है और वो उमंग उत्साह कोई दूसरा नहीं दिला सकता। शिव बाबा तो दिलाता ही है, मुरली सुनाता है रोज़, हमें क्लास कराता है, सब कुछ कराता है, लेकिन अपने आप को उमंग उत्साह में रखना वो बहुत ज़रूरी है। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि शिव बाबा भी मुरली सुना रहा है, है ना, निमित्त टीचर भी पढ़ा रही है, सब कुछ हो रहा है, लेकिन उसके बाद भी अगर अपने आप को उमंग उत्साह में नहीं रखते तो इंटरेस्ट लूज़ करने लगते हैं। लेकिन इंटरेस्ट अगर लूज़ कर देंगे तो क्या होगा? हाँ, बीच में बाबा कहते हैं ना, इस पार से उस पार जा रहे हैं, बीच समंदर में छलांग मारेंगे तो खुद ही डूब मरेंगे, और क्या <laughs> और कुछ होगा, है ना। तो अगर बीच में थक जाते हैं, बीच में नहीं होता, तो फिर क्या होता है, अपनी ही यात्रा को जो है या तो उसकी स्पीड कम कर देंगे या यात्रा छोड़ देंगे। तो इसीलिए बाबा कहते हैं, आज बहुत अच्छी युक्ति बाबा ने दी है कि पॉकेट में चित्र रखो।
है ना? और बार बार उस चित्र को देखकर खुश होते रहो कि हम ये बने कि बने। लक्ष्मी नारायण का अपना लक्ष्य अपने सामने रखो और बार बार विचार करो कि कल, आज और कल की बात है, कल हम ये बने कि बने। और इतनी खुशी में अपने आप को रखना है। और दूसरा है, बार बार अपने लक्ष्य को देखकर ये भी विचार करो कि कितना हम लक्ष्य के नज़दीक पहुँचे और कितना अभी दूर हैं, है ना? क्योंकि पढ़ाई के जीवन में पढ़े भी, एडमिशन भी हुआ, पढ़ भी रहे हैं और लक्ष्य पर पहुँचे ना, तो ये तो बड़े दुर्भाग्य की बात हो जाएगी। तो बाबा कहते हैं इसीलिए बहुत ध्यान देना है। तो ये पहली चीज़ बाबा अपने आप को मोटिवेटेड रखने के लिए हमें बताते हैं। दूसरी जो आज बाबा कहते हैं कि देखो, बाबा रोज़ ही हमें अटेंशन दिलाते हैं, मुरली मिस नहीं करना, याद में रहना, पवित्र बनना। लेकिन आज बाबा खास अटेंशन दे रहा है चौथी सब्जेक्ट पे, क्योंकि चारों सब्जेक्ट के 25-25 मार्क्स हैं, है ना? तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ ज्ञान याद धारणा चाहिए, सेवा भी चाहिए। अगर राजाई पद पाना है तो सेवा भी उतना ही इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है। तो बाबा कहते सेवा में सुस्त नहीं बनो। सेवा करने में माया बहुत सुस्ती लाती है, है ना? और दुनिया में भी आप देखो, झूठ बोलने वाले कितनी जोर जोर से झूठ बोलते हैं, लेकिन सच बोलने वाले को बड़ी ताकत लग रही है सच बोलने में, वो नहीं बोलता, है ना? मुझे एक बार एक माता ने कहा, सब लोग डिस्कस कर रहे थे भक्ति से ये प्राप्ति होती है, वो होती है, वो होती है, लेकिन मैंने तो कुछ भी नहीं कहा कि शिव बाबा का बनने से ये मिलता है, वो मिलता है। तो मैंने कहा कि क्यों नहीं कहा? तो कहते मैंने सोचा इतना आर्ग्यूमेंट अभी कौन करेगा, <laughs> इतनी बातें अभी कौन करेगा। तो मैंने कहा मतलब क्या, अभी किसी को तो कहना पड़ेगा ना। अगर आप ऐसे सुस्त बैठेंगे, कुछ भी कहेंगे नहीं, कुछ भी किसी को समझाएंगे नहीं, तो आप देखो वो जो आत्माएं हैं, मेजोरिटी आत्माएं तो सेंटर तक आती नहीं हैं, तो उन आत्माओं को कौन समझाएगा कि वो जो आज भक्ति कर रहे हैं या संन्यास धर्म की प्रथाओं के पीछे भाग रहे हैं, उससे कोई प्राप्ति नहीं है और राजयोग से प्राप्ति है। ये बातें उनको समझाने कौन जाएगा? तो बाबा कहते हैं हम बच्चों को सेवा करने में सुस्ती नहीं आनी चाहिए, सत्य बताने में सुस्ती नहीं आनी चाहिए। दुनिया में भी ये बात कही जाती है कि बुराई इसलिए बढ़ती है क्योंकि अच्छे बहुत सुस्त होते हैं।
है ना। दुनिया में लोग कहते हैं कि क्राइम इसलिए बढ़ता है क्योंकि जो क्राइम नहीं करते वो क्राइम को ख़त्म करने के लिए कुछ नहीं करते, है ना, वो जागरूक नहीं रहते। तो इसीलिए ये जो हम बच्चे, देखो दुनिया तो अज्ञान अंधकार में जैसे गोते खा रही है, और ऐसी दुनिया को अज्ञान अंधकार से निकालने की ताकत जिन ज्ञान प्रकाश से भरपूर बच्चों में है, वो अगर सुस्त रहेंगे तो फिर ये ज्ञान सबको कैसे मिलेगा। तो बाबा हमें कहते एक तो तुम्हें सुस्त नहीं बनना है, लेकिन इसमें और भी कुछ बातें हैं जो ध्यान देने की है। अब आप देखो, मुझे याद है जब हम स्कूल में डिबेट करते थे ना, तो डिबेट करने का तरीका क्या होता है, जो जितना ज़ोर से चिल्लाएगा उसको उतने मार्क्स मिलते हैं। <laughs> है ना, जो जितना, जिसको कहते हैं ना हल्ला मचाना, <laughs> तो जो जितना हल्ला मचाता है, डेस्क पीटता है, चीज़ें फेंकता है, ज़ोर ज़ोर से बोलता है, तो उसको ज़्यादा मार्क्स मिलते हैं। लेकिन बाबा कहते हैं नहीं, ज्ञान सुनाने की भी विधि है, सर्विस करने की विधि है। पहली चीज़ है, बाबा कहते हैं तुम्हें बहुत चतुराई होनी चाहिए, है ना, बहुत चतुराई होनी चाहिए। चतुराई क्या होती है? सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। चतुराई बहुत इम्पॉर्टेंट है ज्ञान समझाने में, क्योंकि क्या है कि आत्मा की जो अपनी विकार और विकारी मान्यताएं हैं, उसके साथ आत्मा की बहुत ईगो अटैच्ड होती है। तो आत्मा विकार को पहले नहीं छोड़ेगी, विकार तो उसकी लाठी है ना, वो जो उसकी मान्यताएं हैं जो उसको 2500 वर्ष से सपोर्ट कर रही हैं, उसको वो इतनी जल्दी नहीं छोड़ सकती। तो पहले उसको उन बातों को ना कुरेदते हुए, है ना, पहले उस आत्मा को बाबा का प्यार, बाबा का साथ, बाबा का सत्य अनुभव कराना, उसके लिए हमें चतुराई चाहिए। पहले आत्मा ये समझे कि आत्मा के आत्मा के ज्ञान में, बाबा की पहचान में बहुत ताकत है। जब उस बात को चख लेती है ना और बाबा से वो अनुभव करने लगती है, तब फिर धीरे-धीरे बाकी बातें बहुत आसान हो जाती है। लेकिन आपको चतुराई चाहिए कि कहाँ से शुरू करें, किन बातों को पहले कहें, जिस आधार से आत्मा का जो रुझान है वो बने। अगर सर्विस में हम युक्ति युक्त सर्विस नहीं करते ना, तो उस सर्विस की जगह डिसर्विस हो जाती है, क्योंकि हम डायरेक्ट जो शक्तिशाली इंजेक्शन है वो लगाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उसका दर्द आत्मा सह नहीं पाती। तो इसीलिए सर्विस में चतुराई चाहिए, बहुत प्रैक्टिकली। आज आप देखो सभी इतना आजकल जो ज्ञान है वो प्रैक्टिकल रूप से सुनना पसंद करते हैं। तो व्यवहारिक ज्ञान, प्रैक्टिकल ज्ञान सुनाकर धीरे धीरे उस आत्मा को बाबा का परिचय देके उसके बाद बड़ी बातें समझाओ। तो पहली चीज़ है चतुराई चाहिए। दूसरी बात बाबा कहते हैं क्या, दैवी गुण चाहिए, है ना। अगर हमारे अंदर हर्षित मुक्ता नहीं है, धैर्यता नहीं है, मधुरता नहीं है, सामने वाले को सम्मान देना नहीं आता, तो ज्ञान कैसे सुनाएंगे उसको, है ना। तो दैवी गुण चाहिए ज्ञान सुनाने के लिए, सेवा करने के लिए। कोई भी सेवा, चाहे सिर्फ ज्ञान की सेवा नहीं है, कोई भी सेवा, यज्ञ सेवा भी, आप सेंटर पर कोई भी सेवा करते हैं तो हर आत्मा हमारे दैवी गुणों को देखती है। मुझे याद है जब मधुबन, आज बाबा ने मधुबन की इतनी महिमा की है, मधुबन भी जब भाई बहनें जाते हैं तो मैं कईयों को देखती हूँ। मुझे याद है एक भाई था, साइंटिस्ट था, तो उसको मैं लेकर गई थी, तो उसको कई क्लासेस मधुबन में उसने की। नया भाई था तो नयों की कॉन्फ्रेंस में गया था, तो सारी क्लास होने के बाद तो क्या हुआ कि एक कन्या थी छोटी सी, ज्ञान में पाँच छः सालों से चलती थी, लेकिन उम्र में बहुत छोटी थी। तो वो कन्या को मैंने कहा कि इस भाई को भोजन पे ले जाना और जो भी इनको कोई प्रश्न हो तो इसका उत्तर दे देना। तो जब अंत का दिन आया तो मैं उससे मिली और मैंने उस भाई को पूछा कि आपको सबसे अच्छा क्या लगा? तो पता है उसने क्या कहा? उसने कहा ये जब ये बहन मेरे साथ जब भोजन करती थी ना, तो ये बड़ी खुशी से भोजन करती थी, एक एक निवाला खाती थी तो ऐसा लगता था इसको जो रस आ रहा है वो मुझे नहीं आ रहा। तो मैं अपने दिल में सोचता था भोजन तो एक ही है, <laughs> दोनों एक ही एक ही भोजन खा रहे हैं, लेकिन इसको जो रस आ रहा है वो कौन सा रस है। तो मैं तो तीन चार दिन तक भोजन खाने के समय यही देखता रहता था कि किसकी याद में इतने प्यार से भोजन खा रही है। और धीरे धीरे जब इन्होंने बताया कि शिव बाबा की याद में भोजन खाने से इतना आनंद आता है, तो कुछ कुछ वो आनंद मुझे भी आया। जब मैं भी बाबा की याद में भोजन कर रहा था तो मुझे यही सबसे अच्छी अनुभूति हुई। तो बाबा हमें कहते हैं एक तो हमेशा अपने आप को सर्विसेबल समझ के चलना है। सर्विस पे हूँ मैं, मैं ब्राह्मण आत्मा हूँ, मुझे जो सुन रहा है, मुझे जो देख रहा है, मेरे साथ जो उठ बैठ रहा है, उसकी सेवा हो। और सेवा के लिए क्या चाहिए? दैवी गुण चाहिए। अगर दैवी गुण नहीं है तो सर्विस के सब्जेक्ट में पास कैसे होंगे? क्योंकि हर समय तो ज्ञान भी नहीं सुना सकेंगे, तो दैवी गुणवान नहीं होंगे तो सेवा कैसे करेंगे? तीसरी चीज़ बाबा हमें कहते हैं टेम्पर बहुत मीठा होना चाहिए।
है ना? टेम्पर बहुत मीठा होना चाहिए। देखो, आपने बहुत अच्छी ड्राइंग बनाई, पेंटिंग बनाई, पर उसको आग लग गई तो क्या हुआ? ख़त्म हो गई ना, खाक हो गई। ये टेम्पर ऐसा होता है। बहुत कुछ करेंगे, बहुत सेवा करेंगे, लेकिन एक बार आत्मा हमारा टेम्पर देखती है ना तो उसका सारा धुल जाता है। वो जितनी सेवा हुई होगी ना उसकी वो ख़त्म हो जाती है, है ना। तो बाबा कहते हैं ये जो तुम्हारा मिजाज है वो बहुत मीठा होना चाहिए। अब इसमें एक बात जो समझने की है वो ये कि मिजाज मीठा मतलब ये नहीं होता कि आप किसी को कोई शिक्षा या समझानी देने में कतराएं या आप किसी को कोई बात कहने में झिझकें, लेकिन अंदर वो जो शुभ भावना है, शुभकामना है, वो बहुत बहुत अंदर भरपूर होनी चाहिए। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम बोल तो बहुत मीठा रहे हैं, है ना, लेकिन सामने वाले को वो मीठापन पहुंचता नहीं है, क्योंकि मिजाज मीठा नहीं है। मिजाज मीठा होना और मीठा बोलना और ऊपर से मीठा दिखने में बहुत अंतर होता है। हम लोग जब स्कूल में थे तो मैं एक कहानी सुनती थी, वो जो लोमड़ी की, है ना, जिस लोमड़ी ने छल कर, है ना, और बच्चे को अपने वश में कर लिया, तो वो जो लोमड़ी थी उसकी वो कैसे बनकर आई थी, बहुत मीठी बनकर आई थी। तो कई बार लोमड़ी भी बहुत मीठी होती है। तो मीठा बनना मतलब लोमड़ी बनना नहीं होता है। <laughs> मीठा बनना मतलब होता है अंदर, हमारे अंदर शांति हो, हमें किसी का व्यवहार देखकर, किसी की बात को देखकर क्रोध ना आए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम इशारा ना दें। क्रोध करना और इशारे देने में बहुत फ़र्क होता है। कई बार व्यक्ति क्रोध अंदर बहुत करता है, कहता कुछ भी नहीं है। कई बार कहता बहुत कुछ है लेकिन क्रोध नहीं है, वो वो कल्याण के लिए कहा जाता है। तो इन दो बातों में हमें फ़र्क करना है और अपना टेम्पर ऐसा रखना है, मिजाज ऐसा रखना है कि अंदर मीठापन हो। और अंदर मीठापन कैसे आता है? जब हम निर्विकारी होते हैं। मैं हमेशा मुरली समझाते वक्त भी कहती हूँ, मीठा माना निर्विकारी, जिसके अंदर काम है, जिसके अंदर मोह है, जिसके अंदर लोभ है, जिसके अंदर देह अभिमान है, वो कभी मीठा नहीं हो सकता। तो क्योंकि किसी की भी बात या किसी की भी कोई व्यवहार अगर हमारी ईगो को ट्रिगर कर दे तो फिर हम अंदर से मीठे नहीं होते। लेकिन अगर हम मीठे हैं अंदर से तो हम उस घड़ी उनको शिक्षा भी देंगे, समझानी भी देंगे, लेकिन वो शिक्षा समझानी इतनी शुभ भावना संपन्न होगी कि उनको वो बात पहुंचेगी।
और कई बार हम अंदर से इतने ईगो हर्ट हो जाती है कि हम वहाँ से किनारा कर लेते, कहते कुछ भी नहीं, लेकिन अंदर अंदर हमारे उनके लिए बहुत संकल्प चलते हैं, तो वो मीठापन नहीं है। तो बाबा कहते हैं कि मीठा हो, योग युक्त युक्ति युक्त बोल बोल पाए, लेकिन अपने अंदर विकार की मात्रा ना हो। तो बाबा हमें आज कहते हैं कि ये जो अपने आप को उमंग उत्साह में रखना, अपनी सेवा करना, अपने भविष्य राजाई के चित्र को याद रखकर अपने को मोटिवेटेड रखना, दूसरी बात सर्व की सेवा की सब्जेक्ट में सुस्त ना बनना, और सेवा करने के लिए जो चतुराई चाहिए, जो हमें दैवी गुण चाहिए और जो मीठा मिजाज चाहिए, उसका धनी बनना, ये बहुत अटेंशन देने की सब्जेक्ट है। और बाबा हमें कहते हैं कि ये जो तुम्हारी पढ़ाई है ये भविष्य के लिए है। इस एक जन्म हमें बस यही करना है, पढ़ना है। ज्ञान, याद, धारणा, सेवा। मुरली कब तक सुननी है? आखिरी दम तक सुननी है। मुरली का मंथन कब तक करना है? हर रोज करना है, जब तक शरीर छूटता है। <laughs> है ना। याद कब तक करनी? निरंतर करनी है। इस पढ़ाई का इस जन्म में कोई अंत नहीं होने वाला। पवित्र कब तक रहना है? जब तक सतयुग ना आ जाए। सेवा कब करनी है? हर दिन करनी है, निरंतर करनी है। तो बाबा कहते हैं ये जो पढ़ाई है ये भविष्य राजाई के लिए है, और उस भविष्य राजाई में पहुंचते तक तुम इस पढ़ाई पर अटेंशन देते रहो। और बाबा आज हमें तीन बातें बहुत अच्छी कहते हैं। बाबा कहते हैं तुम्हारी राजाई भी वंडरफुल है, तुम आत्मा भी वंडरफुल हो, और ये ज्ञान भी वंडरफुल है, है ना। और <coughs> वंडरफुल माना अगर आप उसका चिंतन करेंगे तो आपकी बुद्धि वंडर से भरी रहेगी, है ना। दुनिया में तो लोग कहते हैं कि ये seven wonders of the world है, या उसको देखने जाते हैं, लेकिन बाबा कहते हैं यहाँ तो हमारा ज्ञान ही बहुत वंडरफुल है। ज्ञान की एक एक बात, ज्ञान की एक एक पॉइंट जब हम चिंतन मनन करते हैं ना, तो हमारी बुद्धि वंडर से भर जाती है। हमारी बुद्धि में वो नशा और खुशी होती है जो मैं नहीं समझती किसी सात वंडर को भी देखने से होती हो, है ना। मुझे याद है कोई मुझे बता रहे थे कि मैं ताजमहल देखने गया तो मैं ताजमहल देख के तो बहुत खुश हुआ, लेकिन उसकी आगे जो कतार लगी थी लोगों की, उसको देखकर उतना ही दुखी भी हो गया। <laughs> है ना, क्योंकि बाहर तक क्यों लगी हुई थी और एंट्री ही नहीं हो पा रही थी। तो मैं विचार कर रही थी, आजकल तो वंडर देखने जाओ तो भी वंडर नहीं होता, है ना, तो भी ब्लंडर हो जाता है। लेकिन बाबा कहते हैं ये जो ज्ञान है ये बड़ा वंडरफुल है। जब भी तुम ज्ञान के बारे में चिंतन करोगे, और आजकल तो खास मुझे ये पॉइंट इतनी वंडरफुल लगती है ज्ञान की कि हर आत्मा अलग-अलग है और कोई आत्मा किसी के जैसी नहीं है और हम किसी को नहीं समझ सकते <laughs> और हर एक अपनी जगह राइट है। ये बड़ा वंडरफुल चीज़ है और मैं तो जितना इस बारे में सोचती हूँ उतना मुझे जैसे रोमांच खड़े हो जाते हैं कि सोचो कितनी करोड़ों आत्माएँ हैं और हर आत्मा एक से दूसरी अलग है। हर आत्मा की जो पूरी यात्रा है वो इतनी अलग है कि मैं उस आत्मा की यात्रा को और उसकी दृष्टि वृत्ति को कभी नहीं समझ सकती और ना वो मुझे समझ सकते, और हर आत्मा यूनिक है। तो आप सोचो एक एक पॉइंट बाबा के ज्ञान की कितनी वंडरफुल है। फिर बाबा कहते तुम्हारी राजाई कितनी वंडरफुल है। सोचो ऐसी राजाई जिसमें कोई टेंशन नहीं है, है ना। देखो दुनिया में कहते हैं कि जिसके सर पे ताज होता है ना, उसके सर पे तलवार होती है। दुनिया में कहते हैं ना कि जिस जो सिर ताज पहनता है वो तलवार को भी जानता है कि उसके ऊपर कितनी बड़ी तलवार लटकती है। लेकिन हमारी ऐसी राजाई है जहाँ सिर्फ ताज है, वो भी दो दो ताज और कोई तलवार नहीं है, है ना। और बाबा कहते हैं आज सोचो कि व्यक्ति के दो बच्चे होते हैं तो नाक में दम कर देते हैं, और वहाँ सतयुग की पूरी राजधानी होगी और वो ऐसे चलेगी जैसे आपको कुछ भी करना नहीं पड़ता है, है ना। आत्मा का, राजा का प्रजा के साथ ऐसा सामंजस्य होगा जो राजा के कहे बिना ही प्रजा बिल्कुल लॉ ऑर्डर में चलेगी। तो राजाई भी है और उस राजाई में कोई भी ऐसी जिम्मेवारी नहीं है। इतनी हमारी बेहद की सुंदर राजाई होती है। मैं तो अपने आप को कभी-कभी जब हम विचार करते हैं तो सोचती हूँ कि आज कलयुग का राजा भी क्या ही राजा है, उसकी तो हालत नौकर से भी खराब है, है ना। क्योंकि ऐसी प्रजा को मैनेज करना तो बड़ा दुर्भाग्य की बात है कि ऐसे ऐसे सभी, है ना, आड़े टेढ़े सब आ जाए और उनको आप मैनेज करते रहो। लेकिन बाबा कहते हैं कि सतयुग की राजा ही तुम्हारी कितनी वंडरफुल है। हर आत्मा देवता है, हर आत्मा देवी गुणवान है, प्रजा देवी गुणवान है, और तो राजा को क्या ही उसमें चिंता है या फिक्र है। तो बाबा कहते हैं तुम विचार करो अपनी राजाई के बारे में, कितनी वंडरफुल राजाई है।
और फिर बाबा कहते हैं तुम आत्मा कितनी वंडरफुल हो। सोच विचार करके तो देखो हम कहाँ से कहाँ आ जाते हैं, है ना। छोटी सी बिंदु आत्मा दो युगों तक दैवी स्वरूप, और उसके बाद देखो इतना सारा रावण राज्य में रह के, और आज कैसे हम फिर बाबा के पास हूबहू पाँच हज़ार वर्ष बाद पहुँच जाते हैं। और आप सोचो कि कैसा ये इंटरेस्टिंग खेल है कि सारा चक्र खाकर वही आत्माएँ जो आदि में थी वो ठीक पहुँच जाती हैं बाबा के पास, है ना। कहाँ भूल भटक के कहाँ कहाँ से कैसे पहुँच जाते हैं। अभी एक कन्या आती है तो मुझे कहती है, दीदी मैं इस सेंटर के सामने से तीन सालों में कई बार गई हूँ, लेकिन मुझे कभी ऐसा नहीं लगा मैं अंदर आऊँ, लेकिन मुझे इस बार लगा और मैं ऐसी आई हूँ कि यहीं जम गई हूँ। <laughs> तो ये कैसा वंडरफुल खेल है। वो कहती कि इतनी बार गई लेकिन कभी संकल्प नहीं आया, लेकिन जब आया तो ऐसा आया कि अब लगता है कि यहीं आते रहें और यहीं आते रहेंगे और इसके अलावा कुछ दिखता नहीं है। तो ये आत्मा की भी कितनी वंडरफुल यात्रा है कि कैसे हम दो युगों तक राज्य करते हैं और कैसे उसके बाद सब कुछ गंवा बैठते हैं, और फिर कैसे, है ना, दो युगों तक ढूंढते हैं भक्ति में, तब मिलता नहीं है बाबा। <laughs> दो युगों तक इधर ढूंढते हैं उधर ढूंढते हैं और फिर घर बैठे मिल जाता है। और फिर जब मिलता है तो हमारी बिना मेहनत के ही, ना कोई व्रत ना कोई तप ना कुछ, और बाबा देखो कैसे उंगली पकड़ कर हमें फिर राजाई पर ले जाता है। तो बाबा कहते हैं इन बातों का जब तुम विचार सागर मंथन करोगे ना, आज बाबा विचार सागर मंथन करके खुशी में रहना और सेवा करना, दोनों बातें हमें समझा रहे हैं। तो बाबा कहते वंडरफुल ज्ञान है, वंडरफुल राजाई है, वंडरफुल मैं आत्मा हूँ, और जितना हम विचार सागर मंथन करेंगे इसके वंडर को अनुभव करेंगे। और बाबा एक बहुत अच्छी और पॉइंट आज कहते हैं, जितना जितना तुम श्रीमत पर चलते जाएंगे धीरे धीरे तुम्हें अपना भी स्वरूप जैसे सामने आता जाएगा, है ना, कि हम वास्तव में कौन हैं, अपना जो दैवी स्वरूप है वो क्लियर होता जाएगा। जैसे शुरू शुरू में हम आत्मा है ये अनुभव नहीं होता था, अब मैं आत्मा हूँ ये क्लियर होने लगा, हुआ कि नहीं? धीरे धीरे अपना जो आत्मिक स्वरूप है वो स्पष्ट हुआ। जितना जितना अपने आत्मिक स्वरूप पर चिंतन किया तो आत्मिक स्वरूप स्पष्ट हुआ। ऐसे ही बाबा कहते हैं जितना स्वदर्शन चक्र फिराते जाएंगे ना, अपना दैवी स्वरूप भी स्पष्ट होता जाएगा।
कि मैं किस प्रकार का देवता हूँ, कैसे मेरे दैवी गुण हैं, कैसा मेरा दैवी स्वरूप है, क्या मेरा दैवी पद है, सब कुछ जैसे बुद्धि में अपने आप रिवील होता जाएगा। जैसे आप देखो कोई मैला कपड़ा होता है तो साफ होता जाता है तो उसका असली रंग निखर के आ जाता है ना। ऐसे ही जितना हम परदर्शन और व्यर्थ चिंतन को छोड़ स्वदर्शन चक्र फिराते रहेंगे तो हमारा जो ओरिजिनल दैवी स्वरूप है वो हमारी बुद्धि में जैसे एकदम क्लियर हो जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि मैं वास्तव में कौन हूँ, मेरा नंबर क्या है, मेरा पद क्या है, मैं कौन सी आत्मा हूँ, वो जैसे धीरे धीरे स्पष्ट हो जाएगा। जो भी पुरुषार्थ कर रहे हैं उनको धीरे धीरे स्पष्ट हो रहा है, और जो अभी लगता है कि ऐसा तो कुछ लग नहीं रहा, तो स्वदर्शन चक्र फिराओ, बाबा की याद में रहो, तो धीरे धीरे अपना दैवी स्वरूप भी स्पष्ट होता जाएगा। ओके, ओम शांति।